So hello friends, Awadh विश्वविद्यालय BEd-1st year और third paper educational technology and ICT, शैक्षिक तकनीकी एंड आईसीटी। आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन Communication टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी। तीसरे सब्जेक्ट में टोटल 5 यूनिट है और 5 यूनिट में से 80 नंबर आते हैं। तो टेक्निकल अगर बात करें तो एक यूनिट से लगभग 15 नंबर के प्रश्न आते हैं, कम से कम 15 नंबर के प्रश्न आते हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि फोर्थ यूनिट में आपको टोटली क्या पढ़ना है। ओके, तो सबसे पहले fourth unit educational technology and ICT का सिलेबस आपके स्क्रीन पे है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल 3 पॉइंट मेंशन है। पहला पॉइंट क्या है? आईसीटी एंड इट्स कंपोनेंट। क्या मतलब हुआ? इंफॉर्मेशन Communication टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी के कंपोनेंट क्या होते हैं, इसके घटक मतलब आईसीटी होता क्या है, इसकी अर्थ परिभाषा, विशेषताएं, इसके घटक कौन से हैं, इसका उपयोग क्यों है, संप्रेषण Communication क्यों रखा जाता है, तो ये टॉपिक पढ़ना है। दूसरा दोस्तों बात करें, आप देख सकते हैं कि use of computer and internet in education, कि शिक्षा के जगत में कंप्यूटर और इंटरनेट का क्या इस्तेमाल। तीसरा दोस्तों टेलीकॉन्फ्रेंसिंग क्या होता है। ये टोटल 3 पॉइंट्स है और इसी 3 पॉइंट में से आपको 15 नंबर के सवाल हर साल आने, और इन 3 पॉइंट में से तो 15 आएंगे, लेकिन साथ ही साथ जो पहला पॉइंट है ना, इंफॉर्मेशन Communication टेक्नोलॉजी, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी, इससे मोस्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि पूरे बुक का ही नाम है इंफॉर्मेशन Communication टेक्नोलॉजी। अब आइए थोड़ा सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं और देखते हैं कि कैसे प्रश्न पूछा गया। तो सबसे पहले 2020 का ये प्रश्न पत्र देखिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों 2020 में 8 नंबर में सेक्शन बी में एक आपसे प्रश्न पूछा गया है कि संप्रेषण की प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए, प्रभावी संप्रेषण के शर्तों का वर्णन करिए। Clarify the process of a communication, describe the conditions regarding effective communications. आपको Communication से एक प्रश्न मिल गया दोस्तों। इसी तरह 2019 में अगर आप देखेंगे तो 2019 में भी आपसे 8 नंबर में एक प्रश्न पूछा गया था कि संप्रेषण की विशेषताओं का वर्णन करिए, ठीक है, describe the characteristics of communications. ठीक उसी तरह अगर आप 2018 की बात करें तो 2018 में 15 नंबर में ये प्रश्न पूछा गया था कि संप्रेषण से आप क्या समझते हैं, संप्रेषण की प्रक्रियाओं और कक्ष का संप्रेषण उपागम का वर्णन करिए। मतलब आप देख सकते हैं कि Communication टॉपिक कितना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके BEd-1st year के एतबार से। तो एक वीडियो जिसमें Communication होता क्या है, इसका अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या, इसका शाब्दिक अर्थ, एक चीज़ होती है कि Communication का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ठीक है, तो कम-, एक Communication का अर्थ, इसकी शाब्दिक अर्थ, इसकी परिभाषा, लोगों ने क्या क्या इसको कैसे परिभाषित किया, तीसरा इसकी विशेषताएं क्या है, इसका उपयोग क्या है, इसके उद्देश्य क्या है, ये सारे टॉपिक्स को कवर करके एक वीडियो बनाया गया है तनुश्री मैम के द्वारा, ठीक है। वो वीडियो भी अपलोड मैं कर दे रहा हूँ, ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देता हूँ और वहाँ पे आप क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए। और एक रिक्वेस्ट खास ये है कि उस वीडियो को देखिए तो प्लीज़ आप अपने शब्दों में नोट्स जरूर बना लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, संप्रेषण के बारे में एक प्रश्न आपसे जरूर पूछा जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो को यही समाप्त करेंगे एक रिक्वेस्ट के साथ। आपके अगर आपके पास ये पूरा सिलेबस नहीं है तो प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम का लिंक होगा, वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन करिए।
पूरा सिलेबस आपके पास होना चाहिए। पिछले पाँच सालों के क्वेश्चन पेपर तीसरे सब्जेक्ट्स की अगर आपके पास नहीं है, मैं वहाँ पे आपको भेज दूंगा, प्लीज़ वहाँ पे मैसेज करिए कि आपके पास नहीं है, ठीक है। और दूसरी और सबसे खास बात यह है कि संप्रेषण को एक ही वीडियो में कंप्लीटली कवर कर दिया गया है तनुश्री मैम के द्वारा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, कमेंट में भी लिंक होगा, वैसे मैं टेलीग्राम में भी भेज दूंगा, प्लीज़ आप उसको देखिए और संप्रेषण को आज ख़त्म कर लेते हैं। देखिए दो थोड़ा थोड़ा टुकड़े टुकड़े करके ऐसे हम प्रोवाइड करेंगे ना तो पूरा जल्दी सिलेबस खत्म होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को यही खत्म करते हैं, संप्रेषण देख लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम टेलीकॉन्फ्रेंसिंग और कंप्यूटर इंटरनेट का यूज़ देख के खत्म कर देंगे। ओके दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे सीधी बात होती है, नो बकवास, सीधा आपकी पढ़ाई की बात की जाती है। Please description sorry subscribe button पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और प्लीज़ दूसरों तक शेयर कर दीजिए, लोगों को जोड़िए थोड़ा, इतनी अच्छी टीम बनाइए, इतने अच्छे लोग बनाइए इसमें, ताकि मेरा भी कुछ भला हो सके। ओके दोस्तों, तो संप्रेषण वाला वीडियो देख लीजिए और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और प्लीज़ उसको अपने शब्दों में जरूर नोट करिए। ओके सो बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।